जानते हैं कि क्लास 11 की common merit list रिलीज़ कर दी गई है। इस लिस्ट के रिलीज़ होने के बाद आपको क्या करना है, देखिए जो लिस्ट आपको दी गई है इसमें आपका नेम, फादर्स नेम, आपकी जो परसेंटेज बनती है वो सब शो किया गया है। चलिए एक बार देख लेते हैं इसे हम, और आगे आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है ये हमें देखना है। तो ये हम पहुँच गए common merit list वाले पेज पर। ये रही common merit list. तो यहाँ से आपको common merit list देखने को मिल जाएगी। आपकी जितनी भी परसेंटेज है उसके हिसाब से आप यहाँ पे common merit list देख सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हमारी परसेंटेज है 71.00 से 75.99। तो इसमें पहले आपको अपना नेम चेक कर लेना है, आपका नेम इसमें है या नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो ये सब नेम वगैरह दिए हुए हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, देखिए इसके बाद आपको व्यू डिस्क्रिपेंसी लिस्ट पे जाना है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं ये वाला टैब। तो इस पर आपको क्लिक करना है, डाउनलोड कर लेना है इसे और फिर हम इसे ओपन कर लेंगे। ये देखिए, ये वो स्टूडेंट्स हैं जिनके फॉर्म में, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म में कोई ना कोई डिस्क्रिपेंसी है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है। जैसे मान लेते हैं कि ये स्टूडेंट जो हैं जिनका फॉर्म नंबर 19 है, तो इस लिस्ट से आपको आइडिया हो जाएगा कि आपके फॉर्म में कोई डिस्क्रिपेंसी, कुछ गलत तो नहीं हो गया है। और वहाँ से भी, उस लिस्ट से भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए ये व्यू डिस्क्रिपेंसी डिटेल्स, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे बस आपको आपका फॉर्म नंबर भरना है। जैसे कि फॉर्म नंबर 19 हमने बात की थी ना, वो डिस्क्रिपेंसी लिस्ट में था। तो ये देखिए, जैसे ही आप 19 पुट करेंगे, देखिए यहाँ पर डिस्क्रिपेंसी शो करेगा कि या तो आपके मार्क्स या प्रेफरेंसेस या जो आपने सर्टिफिकेट अपलोड किए हैं वो सही से अपलोड नहीं हुए या फिर गलत है वो सर्टिफिकेट जो भी है। तो उनके लिए देखिए लॉगिन का ऑप्शन है, ये लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे तो आप दोबारा से यहाँ पे देखिए लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करके आप वो फॉर्म जो आपने भरा था ऑनलाइन उसे ठीक कर सकते हैं, यानी कि जो सर्टिफिकेट वगैरह अपलोड नहीं किए थे या गलत सर्टिफिकेट अपलोड किए थे वो सब यहाँ से ठीक कर सकते हैं। ये उनके लिए ये देखिए जिनमें डिस्क्रिपेंसी आ रही है। अब जैसे हम बात करते हैं कि कोई ऐसा फॉर्म नंबर, चलिए बैक चलते हैं पहले, यहाँ फॉर्म नंबर हम चेंज कर देते हैं, 260 पुट कर देते हैं।
ये देखिए यहाँ पे आ रहा है डिस्क्रिपेंसी नो रिमार्क्स। तो अगर डिस्क्रिपेंसी नो रिमार्क्स आ रहा है तो सही है, आपका फॉर्म बिल्कुल सही भरा गया है। आपके लिए फिर लॉगिन का ऑप्शन देखिए आता ही नहीं है यहाँ पे। ये देखिए आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे भी ना तो ये लिखा होगा कि you are not authorise to edit your form. तो एडिट वही कर सकते हैं जिनके फॉर्म में डिस्क्रिपेंसी है। इसके अलावा एक बात और देखिए, आपने मेरिट लिस्ट देखी, जैसे एग्जांपल हमने मेरिट लिस्ट देखी, ये रही और ये परसेंटेज हो गई। चलिए, तो हमारी परसेंटेज कितनी काउंट हो रही है यहाँ पे। मान लीजिए एक स्टूडेंट है जिसकी परसेंटेज यहाँ पे 85.80 शो की जा रही है। ये जो स्टूडेंट हैं कौशल्या, तो इनकी परसेंटेज शो हो रही है 85.80। अगर इन्हें लगता है कि नहीं इनकी परसेंटेज 86 बन रही है, जबकि यहाँ शो कितनी हो रही है 85.80, क्योंकि अगर आप ऑब्जेक्शन नहीं उठाएंगे तो आपको फिर 85.80 के बेस पे ही एडमिशन दी जाएगी। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी परसेंटेज 85.80 नहीं है, 86 है, 87 या 88 ऐसा कुछ है, तो आपको क्या करना है, तो आपको देखिए यहाँ पे नीचे आना है, ये रहा डिस्क्रिपेंसी या ऑब्जेक्शन प्रोफॉर्मा पर जाना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप एक फॉर्म डाउनलोड कर लेंगे, इसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं आप, इसे डिजिटली भी फिल कर सकते हैं, जैसे आप चाहें वैसा कर सकते हैं। Form number, name of the student, ये उनके लिए है जिनका मेरिट लिस्ट में नाम आया है लेकिन उनको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ मिस्टेक हो गई है मेरिट लिस्ट बनाने में। जैसे मैंने एग्जांपल दिया आपको कि परसेंटेज आपकी 86 बन रही थी जबकि मेरिट लिस्ट में 85.80 ही शो हो रही थी, तो उसके लिए आप ऑब्जेक्शन उठा सकते हैं। तो इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर लीजिए, इसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, यहाँ पे form number, name of the student, ये सब भर लीजिए। भरने के बाद डिस्क्रिपेंसी, क्या ऑब्जेक्शन आपको, आपको ऑब्जेक्शन है कि आपके मार्क्स कम शो हो रहे हैं, ये सब यहाँ पे आपको लिख देना है। और जो डॉक्यूमेंट हैं आपने अपलोड किए थे, अब आप ऐसे थोड़ी कह सकते हैं कि हाँ हमारे मार्क्स 86 बन रहे हैं जबकि 85 शो हो रहे हैं, तो आपको डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने पड़ेंगे। तो जिन डॉक्यूमेंट्स के बेस पे आप कह रहे हैं कि आपके 86% मार्क्स बनते हैं या आपने जो अपलोड किए थे जिसके बेस पे 86% मार्क्स बनते थे आपके, वो यहाँ पे मेंशन करना है आपको। जैसे क्लास 10 मार्कशीट या जैसे एससी कैटेगरी है तो कैटेगरी आपकी अगर जनरल शो हो रही है तो भी आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं कि हम तो एससी कैटेगरी के हैं जबकि जनरल कैटेगरी शो हो रहा है। तो यहाँ पर डिस्क्रिपेंसी में आप क्या लिखेंगे कि कैटेगरी शोइंग रॉन्ग या रॉन्ग कैटेगरी, जैसे भी आप लिखना चाहें।
और उसके बाद जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है उसके लिए प्रूफ के लिए, वो आपको यहाँ पे उसका नाम लिख देना है कि एससी सर्टिफिकेट या अगर मार्क्स की प्रॉब्लम है तो टेंथ क्लास का जो मार्कशीट है वो। इसके बाद क्या करना है, जैसे आप इस फॉर्म को भर लेंगे, इसकी एक फ़ोटो क्लिक कर लीजिए। फ़ोटो क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए जो आपको ये ईमेल आईडी नज़र आ रही है admission X I U T at the rate Gmail dot com. तो क्या करना है आपको, इसे हम कॉपी कर लेते हैं पहले। ये हो गया कॉपी। कॉपी करने के बाद आपको अपना जीमेल खोलना है, उसके बाद कंपोज। कंपोज के बाद देखिए जो आपने कॉपी किया है ये admission X I U T at the rate Gmail dot com, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आ गया टू। इसके बाद जो फॉर्म आपने भरा है जिसका आपने फ़ोटो भी क्लिक कर लिया था, मैंने कहा था वो फॉर्म भर लेना, उसकी फ़ोटो क्लिक कर लेनी है। फिर उस फ़ोटो को आप यहाँ से अटैच कर लीजिए। ये देखिए इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए आपको ऑप्शन आएगा अटैच फाइल या इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव। तो अटैच फाइल पे क्लिक कर दीजिए या इंसर्ट फ्रॉम, जहाँ भी आपने सेव किया वहाँ से इसे ले लिया जाएगा। तो ये देखिए, मान लीजिए मैंने अभी भी फ़ोटो क्लिक की है या इमेज ये रही, तो इस पर क्लिक करेंगे और ये अटैच हो जाएगी। इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद देखिए क्या होगा। जैसे हमने इस पर क्लिक किया, देखिए ये यहाँ पे अपने आप ही अटैच हो गई। बस इसके बाद आपको क्या करना है, इस सेंड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आपका ईमेल जो है सेंड हो जाएगा। तो ये आपको करना है आज, यानी कि 17 जून एक बजे से पहले पहले। तो इसलिए आपको ये बहुत ज़रूरी है, अगर किसी भी तरह की प्रॉब्लम है आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म में या आपको कोई ऑब्जेक्शन है, कोई डिस्क्रिपेंसी शो हो रही है, तो आप अभी समय रहते इसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर कीजिए ताकि जिनको भी कुछ प्रॉब्लम आ रही है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म में, जो भी डिस्क्रिपेंसी शो हो रही है, तो वो समय रहते इसे ठीक कर सकें।